Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं इंस्टॉल करने वाला हूं कुछ प्लगइन्स जो कि एब्सोल्युटली free मिलती हैं Arturia KeyLab Essential 61 keys के साथ। मेरे पास है KeyLab Essential 61 keys. Already unboxing video मेरे चैनल पे है, कार्ट में लिंक मिल जाएगा, जाके चेक कर लेना। सो, इस मिडी कीबोर्ड के साथ काफ़ी सारी free प्लगइन्स मिलती हैं जो कि है analog lab, free DAW आपको मिलता है Ableton Live Lite and UVI की तरफ से मिलता है ग्रैंड पियानो की एक प्लगइन। सो ये तीनों चीज़ें आज हम इंस्टॉल करने वाले हैं। इंस्टॉल करने से पहले हमें अपना जो प्रोडक्ट है उसको करना होगा रजिस्टर। सो, सारी चीज़ें आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या प्रोसेस होता है अगर आप कोई मिडी कीबोर्ड लेते हो Arturia का, तो कैसे आपको रजिस्टर करना है, कैसे आपको जो इसके सॉफ्टवेयर्स हैं उसको डाउनलोड करना है। So without any further delay सीधा चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। सबसे पहले आप अपना गूगल क्रोम ओपन करेंगे एंड यहाँ पे टाइप करेंगे Arturia. सो ये है Arturia की ऑफिशियल वेबसाइट। Then आपको आना है माई Arturia पे। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं सो यहाँ से आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। मैं ऑलरेडी ये काम कर चुका हूँ, सो यहाँ से मैं डायरेक्ट साइन इन करूँगा। यहाँ पे आ चुका है मेरा अकाउंट। अब यहाँ पे मैं अपना जो प्रोडक्ट है उसको रजिस्टर करूँगा सबसे पहले। सो यहाँ पे रजिस्टर न्यू प्रोडक्ट पे करेंगे क्लिक। यहाँ पे आपको एंटर करना है serial number and unlock code. ये दोनों नंबर्स आपको मिल जाएंगे क्विक स्टार्ट गाइड के ऊपर। Then उसके बाद क्लिक करेंगे register. Thank you for registering your KeyLab Essential 61। So यहाँ पे हमने सक्सेसफुली रजिस्टर कर दिया है अपना प्रोडक्ट। अब यहाँ से जो आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने हैं, आपको करना है थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन। यहाँ पे आपको इंस्टॉल करना होगा ASC application को, ASC Arturia software centre. So यहाँ से मैं ASC application को डाउनलोड कर लेता हूँ। 18.3 MB की फाइल है एंड अब इसको करेंगे हम run. I accept the agreement, next next next, install, finish. Application install हो चुकी है। अब एप्लीकेशन को करते हैं ओपन। Then हमें अगेन यहाँ पे साइन इन करना होगा ईमेल आईडी एंड पासवर्ड से। सो, जैसा कि आप देख सकते हो माय प्रोडक्ट्स में यहाँ पे मेरे अकाउंट में V collection 8, FX collection, KeyLab Essential 61, pigments, ये सारे प्रोडक्ट्स हैं। जो अभी हमने रजिस्टर किया था कीलैब एसेंशियल 61, उसके साथ हमें जो प्रोडक्ट्स मिलते हैं वो हैं analog lab 4, analog lab 5, mini V3, stage 73 V। ये प्रोडक्ट्स हमें मिलते हैं। सो, जल्दी से मैं इन सारे प्रोडक्ट्स को कर लेता हूँ इंस्टॉल। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं इसमें। सो मैं इंस्टॉल ऑल के ऑप्शन पे करूँगा क्लिक। फाइनली हमने सारे प्रोडक्ट्स को इंस्टॉल कर लिया है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे V collection, FX collection सारे इंस्टॉल हो चुके हैं। पिगमेंट्स, की लैब एसेंशियल्स के साथ जितने प्रोडक्ट्स थे सारे इंस्टॉल हो चुके हैं। अब बारी आती है इनको एक्टिवेट करने की। सो यहाँ पे मैं जल्दी से एक्टिवेट के बटन पे क्लिक कर देता हूँ।
सो, जैसा कि आप देख सकते हो वी कलेक्शन 8 एक्टिवेट हो चुका है। इसी तरीके से मैं बाकी प्रोडक्ट्स को एक्टिवेट कर लेता हूँ। सो, यहाँ पे हमने सारे प्रोडक्ट्स को एक्टिवेट भी कर लिया है। यहाँ पे अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाना चाहूँगा। आप किसी भी प्रोडक्ट पे जाओ एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एक्टिवेटेड एंड साथ में 4 एक्टिवेशंस लेफ्ट। That means अगर आप एक बार लाइसेंस लेते हो या फिर अगर आप कोई हार्डवेयर लेते हो उसके साथ आपको सॉफ्टवेयर्स मिलते हैं, प्लगइन्स मिलती हैं, सो वो आप अपने 5 सिस्टम्स पे, 5 सिस्टम पे यूज़ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही सिस्टम पे यूज़ करना है, आप 5 अलग-अलग सिस्टम्स पे यूज़ कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो एक्टिवेटेड, सो एक मशीन पे, एक पीसी पे मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ, एक्टिवेट कर चुका हूँ एंड मेरे पास अभी भी 4 एक्टिवेशंस लेफ्ट हैं जो कि मैं यूज़ कर सकता हूँ। अगर मेरे पास मैं चाहूँ मेरे दूसरे सिस्टम्स पे मैं यूज़ करना, इंस्टॉल करना, सो वहाँ पे भी मैं इस चीज़ को एक्टिवेट कर सकता हूँ। सो यहाँ पे आप डेस्कटॉप पे देख सकते हो सारे यहाँ पे जो आइकन्स हैं वो आ गए हैं। इनको मैं रिमूव कर दूंगा because यहाँ पे डेस्कटॉप मेरे को भरा हुआ नहीं चाहिए। अब यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर्स रह गए हैं जो कि मिले थे हमारे को की लैब एसेंशियल्स के साथ, जैसे कि Ableton Live Lite version. So उसको भी जल्दी से इंस्टॉल कर लेते हैं। बट अगर अभी हम इस पर क्लिक करते हैं सो आप देख सकते हो यहाँ पे एबल्टन कहीं भी नहीं मेंशन है। सो आपको आना होगा वापस अपने अकाउंट में, देन उसके बाद आपको प्रोडक्ट्स पे आना है, देन यहाँ पे एडेड है की लैब एसेंशियल्स, यहाँ पे आपको मोर इन्फो पे क्लिक करना है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो एडिशनल लाइसेंसेस में आपको सीरियल नंबर मिलता है एबल्टन लाइव लाइट वर्जन का, साथ में आपको UVI का भी लाइसेंस मिलता है। सो जल्दी से हम इन दोनों को भी इंस्टॉल कर लेते हैं। सो सबसे पहले हम इंस्टॉल करते हैं एबल्टन लाइव लाइट को। सो यहाँ पे how to register Ableton Live Lite पे हम करेंगे right click and open link in new tab पे क्लिक कर देंगे। सो, यहाँ पे न्यू टैब ओपन हो चुका है एंड ये ऑफिशियल वेबसाइट है एबल्टन की। सो, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो you can register the serial number in your user account. So आपको सबसे पहले एबल्टन की वेबसाइट पे एक अकाउंट क्रिएट करना होगा, देन उसमें लॉगिन करना होगा। ये काम मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, सो सीधा मैं इस पर कर दूंगा क्लिक। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कोड एंटर करना होगा एंड रजिस्ट्रेशन कोड आपका आपके arturia के अकाउंट में होगा। सो, वापस चलते हैं एंड यहाँ से हम अपना सीरियल नंबर कॉपी करेंगे। Serial number, registration code same ही बात है। सो, मैंने कॉपी कर लिया है एंड यहाँ पे कर देंगे पेस्ट एंड कर देंगे सबमिट। सो, जैसा कि आप देख सकते हो एबल्टन लाइव 10 लाइट हमारे अकाउंट में ऐड हो चुका है एंड यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप विंडोज़ यूज़ कर रहे हो सो आप विंडोज़ चूज़ करोगे एंड अगर आप मैक यूज़ कर रहे हो सो आप मैक चूज़ करोगे। मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ सो मैं विंडोज़ 64 बिट पे क्लिक करूँगा, देन उसके बाद क्लिक करूँगा डाउनलोड के ऑप्शन पे।
सो, यहाँ पे डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है, जल्दी से इसको इंस्टॉल करते हैं। बट उससे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ। ऑलरेडी मेरे पास मेरे सिस्टम में एबल्टन लाइव स्वीट वर्जन यहाँ पे एक्टिवेटेड है, इंस्टॉल्ड है, बट मैं फिर भी आपको दिखाने के लिए यहाँ पे लाइव लाइट वर्जन को इंस्टॉल करूँगा। सो, इसको करते हैं हम ओपन एंड सेटअप को करते हैं run. Next, I accept the terms in the license agreement. Next, next, install. Setup हो चुका है कंप्लीट। अब क्लिक करते हैं फिनिश पे। अब करना है Ableton Live 10 Lite version को ऑथराइज। सो यहाँ पे आप ऑथराइज विद Ableton डॉट कॉम पे क्लिक करोगे एंड यहाँ पे एक न्यू टैब आपके ब्राउजर में ओपन हो जाएगा। सो यहाँ से आपको अपना लाइसेंस चूज करना है एंड क्लिक करना है ऑथराइज के ऑप्शन पे। देन उसके बाद क्लिक करना है open Ableton Live 10 Lite. So जैसा कि आप देख सकते हो, you have successfully authorised, thank you and have fun. So यहाँ पे हमने Ableton Live 10 Lite version को इंस्टॉल कर लिया है। Last but not the least, अब बारी आती है UVI Grand Piano Model D software की। सो, इस प्लगइन को पहले मैंने यूज़ नहीं करा है, सो मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसको इंस्टॉल करने के लिए। सो, इसको करते हैं क्लोज एबल्टन को एंड वापस आते हैं अपने अकाउंट पे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास सीरियल लाइसेंस है, सीरियल नंबर है, UVI लाइसेंस, जैसा कि आप देख सकते हो। सो, अब हमें अगेन करना है यहाँ पे how to register my UVI Grand Piano पे राइट क्लिक, देन उसके बाद open link in new tab पे करना है क्लिक। सो, ये यहाँ पे टैब ओपन हो रहा है। मैं बाकी टैब्स क्लोज कर देता हूँ because Ableton का काम हो चुका है। सो, यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हो, getting started with UVI Grand Piano Model D. English आप अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो। सो इंग्लिश पे मैं करूँगा क्लिक, देन उसके बाद गेट स्टार्टेड पे करेंगे क्लिक। सो, यहाँ पे स्टेप वन जो कि है connect to UVI portal. So यहाँ पे एक हमें और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा जो कि है UVI पोर्टल। सो इस पे करते हैं क्लिक। अगर आप एक मैक यूज़र हैं सो यहाँ पे आप सिलेक्ट करोगे मैक। मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ सो मैं क्लिक करूँगा विंडोज़ के ऑप्शन पे। सो यहाँ पे ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुकी है, जल्दी से इसे करते हैं install. Next, next, install, finish. So यहाँ पे ऐप इंस्टॉल हो चुकी है। अब आते हैं सेकंड स्टेप पे। अब यहाँ पे हमें अपना जो प्रोडक्ट है उसको रजिस्टर करना पड़ेगा, बट उससे पहले हमें एक अपना अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा UVI की वेबसाइट पे। सो यहाँ से साइन इन के ऑप्शन पे करते हैं right click, open link in new tab, and यहाँ पे अब हमें अपना अकाउंट क्रिएट करना है। सो यहाँ पे न्यू टू UVI, यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी एंटर कर दूंगा, क्रिएट अकाउंट पे करेंगे क्लिक। देन यहाँ पे अपनी डिटेल्स एंटर करनी है, I am not a robot, create account पे करेंगे क्लिक।
यहाँ पे हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब हमें ओपन करनी है UVI की एप्लीकेशन। सो यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे अगेन हमें साइन इन करना है। लॉग इन पे करेंगे क्लिक। सो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास है uvi workstation, but हमें चाहिए grand piano model D. So again अब हम आएंगे अपने Arturia के अकाउंट पे एंड यहाँ से जो सीरियल नंबर है उसको कर लेंगे कॉपी। Then उसके बाद हमें UVI portal जो एप्लीकेशन है उस पर आना है एंड यहाँ पे Product Registration पे करना है क्लिक। Then उसके बाद हमें यहाँ पे अपना जो सीरियल नंबर है उसको एंटर करना है। ओके पे करेंगे क्लिक। सो, जैसा कि आप देख सकते हो, जैसे ही मैंने यहाँ पे सीरियल नंबर एंटर करा है, मॉडल डी सामने आ चुका है। I agree पे करेंगे टिक, देन उसके बाद रजिस्टर पे कर देंगे क्लिक। सो, जैसा कि आप देख सकते हो model D's serial successfully registered. अब हमें इन दोनों प्रोडक्ट्स को इंस्टॉल करना है। सो, यहाँ पे दोनों प्रोडक्ट्स इंस्टॉल हो चुके हैं। अब क्लिक करते हैं एक्टिवेट के बटन पे। सो, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे ही मैंने साइन इन के ऑप्शन पे करा क्लिक एंड यहाँ पे मॉडल डी UVI product आ चुका है। सो, अब इसको करेंगे हम एक्टिवेट। सो, इस पे करेंगे हम डबल क्लिक एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एक्टिवेट का ऑप्शन है राइट साइड में। सो एक्टिवेट के ऑप्शन पे कर देंगे क्लिक। एक्टिवेट पे अगेन करेंगे click. Okay, activation successful. Okay पे कर देंगे क्लिक एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमने आईलॉक मैनेजर में, आईलॉक लाइसेंस मैनेजर में अपना जो लाइसेंस है ग्रैंड पियानो का उसको कर लिया है इंस्टॉल, I mean activate. इसको कर देते हैं क्लोज और एक बारी अब हम ग्रैंड पियानो ओपन करके देख लेते हैं। सो, यहाँ पे ओपन हो चुका है uvi workstation. अब यहाँ पे ग्रैंड पियानो लोड करने के लिए यहाँ पे करना है डबल क्लिक एंड यहाँ से सिलेक्ट करना है grand piano model D. Then यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं MD basic dry. Okay पे करेंगे क्लिक। सो ये आपके सामने ग्रैंड पियानो मॉडल डी आ चुका है। सो, जैसा कि आप सुन सकते हो इसकी साउंड काफ़ी अमेजिंग है। सो, यहाँ पे हमने सक्सेसफुली सारी प्लगइन्स को इंस्टॉल कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा जहां पे मैं इस मिडी कीबोर्ड को कॉन्फ़िगर करना बताऊंगा Ableton के साथ as well as FL Studio पे। सो, अगर उस वीडियो का वेट है तो जल्दी से अभी के अभी इस वीडियो को कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो। अगर आपके माइंड में कोई भी डाउट्स हैं या क्वेरीज हैं आज की वीडियो के रिगार्डिंग, सो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो। आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।